हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आर चैनल, दोस्तों हम आपके लिए एक और वीडियो लेके हाजिर हैं, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों नियमित रूप से व्यायाम और योग का अभ्यास आपको निरोग रखता है, योग और एक्सरसाइज के अलावा रोजाना पैदल चलना या टहनना बहुत फाइदे मन होता है ये तो आप भी जानते ही होंगे कि नियमित रूप से वोकिंग करने से डाइबेटीज, ब्लड प्रेशर, हार्ट हैल्थ, किट्नी हैल्थ और कैंसर जैसी बड़ी बिमारिया काफी हद तक नियंत्रित रह सकती हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि उल्टे चलने या फिर पीछे की और चलने से भी शरीर को कही लाब मिलते हैं जी हाँ, आपने बिल्कु सही सुना पीछे की और चलना एक पहतरिन कार्डियो वर्काउट है जो ना केवल शरीर को फिट रखता है बलकि नियमित अब्याद से आपके मानसिक स्वास्ते में भी सुधार करता है तो आईए जानते हैं पीछे चलने के फायदे दोस्तो इसका पहला फायदा है ये कमर दर्द को दूर करता है नियमित रूप से उल्टा चलने से कमर दर्द की समस्या, लोर बैक पेन और रीड की हट्डी से जुड़ी समस्या में फायदा मिलता है पुराने समय से बना पीट में दर्द उल्टा चलने से दूर हो जाता है दोस्तों इसका दूसरा फैदा है कि इससे बोडी बैलेंस और कोडिनेशन अच्छा रखता है उल्टा चलने से शरीर का संतुलन ठीक रहता है और ऐसा माना जाता है अगर आप सीधा चलने के बज़ाए रोजना कुछ देर उल्टा चलते हैं तो इससे आपके दिमाग पर ज्यादा जोर पड़ता है ऐसा करने से दिमाग ज्यादा काम करता है जो शरीर के तालमेल और संतुलन को बढ़ाने के लिए काफी उपियों की मैना जाता है ऐसा करने से आपके एक आगरता भी बढ़ती है और मन स्वस्त रहता है दोस्तो इसका तीसरा फाइदा है कि ये मानसिक स्वास्ते के लिए बेहत फाइदे मंद है रोजना उल्टा चलने से आपका दिमाग स्वस्त रहता है और दिमाग को ज्यादा काम करना करता है कैई शोध और अध्यान में इस बात की भी पुष्टी हो चुकी है एंजाइटी और डिप्रेशन जैसी समस्या में रोजाना उल्टा चलना काफी फायदे मन दोता है दोस्तो इसका चोथा फायदा है कि ये घुटने के दर्द में रहात दिलाता है बहुत से लोग घुटने के दर्द से परिशान होंगे और उनके लिए ये एक अच्छा व्यायाम है ऐसा करने से घुटने के दर्द में आराम मिलता है घुटने के तनाव को दूर करने और दर्द या सूजन की समस्या से चुटकारा पाने के लिए रोजाना कुछ देर उल्टा टेहलना बहुत फायदे मंद होता है दोस्तों इसका पाच्वा फायदा है कि इससे पैर काफी मजबूत होते है दूसरी दिशा में उल्टा चलने से माशफेशियों को फायदा मिलता है और पैर मजबूत होते है पीछे की तरफ की माशफेशियों का व्यायाम उल्टा चलने से ही होता है तो दोस्तों हम उम्मीद करते हैं कि जानकरिया आपको काफी पसंद आई होगी हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा और हमारे वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए और हमारे चैनल को सबस्क्राइब कीजिए धन्यवाद